आज G20 की सभलता को भी आपने सर्वसंवती से सराहा है मैं मानता हूँ देश वाच्छों का आपने गवरो बढ़ाया है मैं आपका आभाय व्यक्ता करता हूँ G20 की सभलता 140 करोर देश वाच्छों की है यह भारत की सभलता है किसी व्यक्ती की सभलता नहीं है किसी दल की सफलता नहीं है भारत के फैडरल स्ट्रक्चर ने भारत की विविद्यता ने साथ सानों पर दोसों से अधिक समीट और उसकी महजबानी हिंदुस्तान के अलग-अलग रंग रूप में देश की अलग-अलग सरकारों ने बड़े आन बान शान सकी और ये प्रभाव पूरे विश्व भर के मन पर पड़ा हुआ है ये हम सब के सेलिप्रेट करने बाला विश्व है देश के गवरवगान को बढ़ाने वाला है और जैसा आपने उलेक किया भारत इस बात के लिए गर्व करेगा जब भारत अध्यक्ष रहा उस समय आफ्रिकन उनियन इसका सद़ से बढ़ा मैं उस इमोशनल पल को भोल नहीं सकता है जब आफ्रिकन उनियन की गोश्णा हुई और आफ्रिकन उनियन के प्रिस्डेंट उन्होंने एक इंटर्वे कहा कि मेरे जीवन में ऐसी पल थी शायद मैं बोलते बोलते रो पड़ूँगा अब तलपना कर सकते हैं कि कितनी बड़ी अपच्छा और आशाये पूरी करने का काम भारत के भागे में आया आदे ने देख जी भारत के प्रतिशक करने का एक सभाव कई लोगों का बना हुआ है और जब आजादी मिली तब से चल रहा है इस बार भी यही था कोई डिकलेरेशन नहीं होगा असंबव है लेकिन ये भारत की ताकत है कि बहभी हुआ और वीश्वा सर्वसम्यति से एक साहजा गोष्णा पत्र लेकर के आगे का रोल मेट लेकर के हां से प्रारंब हुआ है और अद्यक जी आपके नेतरुत्व में क्योंकि भारत की अद्यक्ष्टा नवेंबर के आखरी दीन तक है इसलिए अभी हमारे पास जो समय है उसका उप्योग हम करने वाले है और आपकी अद्यक्ष्टा में दुनिया भर के जो G20 के सदस्य है P20 पार्लेमेंट के स्पिकर्स की एक समीट जैसे आप निकोष्णा की सरकार का आपके इस प्रायासों को पूरा समर्फन रहेगा पूरा सह योग रहेगा आदेने अद्यक्ष्ट जी हम सब के लिए गर्व की बात है आज भारत विश्व मित्र के रूप में अपनी जगा बना पाया है पूरा विश्व भारत में अपना मित्र खोज रहा है पुरा विश्व भारत की मित्रता को अनुभव कर रहा है और उसका मूर कारान है हमारे जो संसकार है वेज से विवेकानन तक जो हमने पाया है सबका साथ सबका विकास का मंत्र आज विश्व को हमें साथ राने में जोड रहा है झाल झाल